ग्राम पंचायद छापरी खुर्द सरपंच भवरू खां बोले जनता से किये हर वादे को पूरा करक्षित्र के हर वन्चित विकास को करेंगे पुर्ण नागोर्जले की मोला सरपंचायद समिती की ग्राम पंचायद छापरी खुर्द के वर्तमान सरपंच भावरु खाँ वैसमाज सभी फारुक खाँ ने आर्पीडी न्यूज खास मुलाकात को संबोधित करते हुए पंचायत की समस्त समस्याओं वह उनके द्वारा किये गई विकास कारियों पर विश्तरित जानकरी दी हमाज से भी फारुखा ने जानकरी देते हुए बताया कि जनता ने हमें पंचायत में चहुमुखी विकास के उदेश्य से यह सरपंची का ताज पहनाया है और पद पर आने के बाद पंचायत वास्यों की बहुत सी समस्याओं का समाधान भी किया जा चुका है और आगे निरंतर हम जनता से कि यह हर वादे को पुरा कर उनकी उमीदों पर खरा उतरते हुए शित्र के हर वंचित विकास को पूर्ण करेंगे आईए सुनते हैं आर्पीडी नियूज खास मुराकात के दोरान हुई वारता को आर्पीडी नियूज से किसन सोलंकी हम अभी पहुंचे हैं ग्राम पंचा चापरी कुर्द जिसके नव निर्वाची सरपंच है बहरू खांजी और उनके जो पुत्र है परतिनीदी के रूप में वो हमर साथ है थारूख खांजी उन से रूपर होते हैं और बातचित करते हैं कि जैसे उनके पिता जी ने यहां से चुनाव फाइट किया और जनता ने उनको अच्छे वोटों से लीड दिये और सरपंच पद पे बिठाया है तो उनके ऐसे विकास के परति क्या मुद्दे थे जिनको लेके वो ग्राम पंचाइट में चुनाव फाइट किया उन्होंने और जनता ने उनको मोका दिया तो सरपंच साब नमस्कार तो साब आपके पिता जी यहां से चुनाव मैदान में और जनता ने अच्छे वोटों से विजय बनाए उनको और इस पद पे बेठाया है सरपंच पद पे तो आपको ऐसी ग्राम पंचाइट की मेजर क्या समस्चा लगी जिसका आप समाधान करवाना था गाओं में सबसे वड़ी समस्या थी गाओं में पीसी का निरमान रुकावा था गाओं वालों को ये उम्मीद थी कि अगर बहुरू खान सरपंच बनेंगे तो यह पीसी का रुखावा काम वापी सुरू होगा तो वह हमने पूरा कंप्लीट करवा दिया पीसी का काम गाहों में नेट्वर्क की बहुत बड़ी प्रोब्लम थी पंचाइत में चुगनी गराम है वहां कोई भी कंपनी का नेट्वर्क नहीं था तो गा हमने लगा करने में पूरा प्रियास किया है आगे हम प्रियास रत रहेंगे और करोना काल के करण जो हमारी सोच थी कि हम पंचाइत में इस इस्तिति में विकास करेंगे वह पूरा नहीं हो पाया है लेकिन फिर भी हमने हर आल में कोशिस किये कि छोटे से लेके बड़े से बड़े का काम जो जितने वादे थे हमारे वो वादे हम आगामी तीन साल में इस्वर का स्योग रहा तो हर आल में पूरे करने की कोशिस करेंगे बहुत ही अच्छा कि जो यहां जो ग्रामिन है और इस पंचायत की जनता है उनको बहुत ही मानलो आवशक जरूरी थी पीएसी की तो इन्होंने मानलो इतने टाइम से जिस काम जो काम नहीं हो रहा था और अधूरा था उसको पूर्ण किया है और जो नेटवर्क की जो होना भी बहुत वड़ी बेंकर समस्चा थी उसको भी इन्होंने समदान किया है और जैसे रोडों का कि बता है उर्भण कि रोडों का भी विकास हुआ है तो सबस्क्राइब हैं क्योंकि यहां आसरपास कि ग्राम पंचायत हो गये हैं तो वहाँ कई जगे पेजल की बहुत गांग के लोगों के स्योग से एक जगे पे जगे चीनित करके एक नई टूबेल करवाई जिससे चाफरी कुर्द में पेजल की समझा दूर हुई लेकिन अभी गराम चुगनी है उसमें पेजल की समझा है बहुत ज़्यदा है और वहां पे पानी का इस तरफ दिनो दिन गिरत जा रहा है तो कोशिस कर रहे हैं हम सरकार से हमारी मांग है कि चुगनी गराम को इस पेसल योजना में एमजीएस में लेके उसमें केतों में पानी के टंके बनाके इस कारिये में सरकार अपनी बागेदारी निभाए और हम अमारा वादा पूरा कर सके बहुत अच्छा कि जै तो सर्पन साब है जो उनके परतिनीदी है वो भी यही गुहार कर रहे हैं सरकार से भी मांग कर रहे हैं कि जल्द से जल्द वहाँ पानी की पूरती की जाए तो जनता का जो संकट का सामना कर रही है उससे निजात पास के तो बहुत अच्छा तो सर्पन साब आप एक किया और यहां की मालो जो सिक्षा है उसका स्तर कैसा है और आगे आपकी क्या प्रयास रहेंगा सिक्षा के प्रति हमारा रुजान ही है कि हमारे जो गौवर्मेंट के विदा लिए थे हम जब सरंपच बने थे तब विदालियों की कंडिशन यह थी कि उनमें ज्यादा सी जएधा सो एडमिसन पाए जाते थे हमारे यहां पूल तक सेनियर सेकेंडरी स्कूल है उस स्कूल में हम रोज निरेक्षन करते रहे हैं उसमें समस्य थी उसकी च्छत जरजर ती तो हमने गाहँवालों के स्रियोग से बहमासों के स्रियोग से उस च्छत को सही करवाया और जो भी गुरुजन है उनसे मिलके हमने दिन पड़ती दिन एक नए वियवाम पर काम किया कि अपन को स्कूल में चैयर सो पलस एडमिसन है और गाहों की पपली को जागरू कर रहे हैं ज्यदा से ज्यदा कि सिक्षा पे दहन दो सिक्षा है तो सब कुछ है नहीं तो कुछ भी अंदेरा है तो सिक्षा से जोड़ना बहुत ही इनकी एहम भूमिका रहेगी कि जो भी ग्राम पंचाइट में जिस मालो जो भी छे ग्राम पंचाइट के जो लोग है उनको गर गर जाके मोटिवेट करना कि जिनके बच्चे अगर विदालेम नहीं जा रहे हैं उनको ज़द गुम रहे हैं उन युवाओं के लिए आपके क्या प्रियास रहे हैं युवाओं के लिए हम कंटिन्यू प्रियास रहत हैं युवाओं के लिए हमारी सीनिर सेकंडरी स्कूल में बार बार जो खेल पड़तियों की ताकिया करवाई जाती है और दोड़ पड़तियों की ताक लगबग लगबग आपको आर्मी में बंदा मिलेगा तो हमारा भी परियास रहती है युवाओं को हम जागरू कर रहे हैं कि आप कंटिन्यू परियास करते रहो आपको दिन पड़ती दिन एक नई तर्की मिलती रहेगी तो युवाओं की भी यही लगन है इस गाउं के हुदा के लिए सतर करे यह पढ़िने में भी आगे हैं और हर बढ़ती में JUDY तैयारी करते यह तेन च्यार गंदे और रोजगार पाने के लिए हर साल जितनी भी बढ़ती आती है उन बढ़तीयों आनी देखने लिए कि परते गर में एक दो एक दो पलस फोजी है जो अमारे डेश की रक्षा के लिए है गए वे हैं तो सर्पन साब की भी यही कोशिश रहेगी कि जदा जदा युवाओं को मानलो मौका देना और युवाओं को जदा जदा किसी भी परकार की कोई बरती आती तो उसमें योगदान और इनका स्योग करना ही मुख्योदे से रहेगा तो सर्पंजाब अभी हमारे देश में कोरोना जैसी महामारी चल रही है दो साल से बहुत ही वेंकर विक्राल रूप दरन करी है और तीसरी लेहर भी आने की संभावना में है तो आपके इसके बीच बचाव के लिए आप इन लोगों कैसे मोटिवेट कर रहे हैं अपने चेतर के ग्राम के और जो वेक्सिन लग रही है वो अभी अपनी ग्राम पंचाहित में किता परसंट तक हो चुकी है ग्राम पंचाहित में हम लोगों को यूं मोटिवेट कर रहे हैं कि जो भी विवार श्याधी फंक्षन प्रोग्राम है उसमें कम से कम बीड़ करें, मास्क लगाएं, दूरी बनाएं रखें और करोना से बचावी ही उपाई है, बहुत तरा कोई उपाई नहीं है, रही बात व अप्रिकूर्द में होने के कारण है, हमारी पिएसे में वेक्सिनेशन का बहुत अच्छा कारिय हुआ है, जिसमें आज घाओं की लगबग 65% अबादी, जिसको वेक्सिनेशन हो चुका है, तो आने वाले महिने बर में 100% तक वेक्सिनेशन हो जाएगा, बहुत अच्छा, तो जैसे अब बात करते हैं, कि जो ये मालो इसके अंदर छेतर है, तो मालो इसके अंदर आपके जो ग्राम पंचायत के अंदर, जो मालो किसान वर्ग का लोग है, उनके लिए आपके क्या प्रयास रहेंगे, किसी भी जैसे सरकार द्वारा जो भी योजना आती है, उसमें ज़्यदा से ज़्यदा कोशिस ही रहेगी किसानों के लिए, कि कोई भी योजना से, कोई भी चापरी कुर्द ग्राम पंचायत का किसान पुंचित नहीं रहें, हर आल में, हमारी कोशिस ही रहेगी, कि हम उसकिसान तक वो लाब सीधा पूंचे, बहुत यह अच्छा कि ज़्यदार द्वारा जो भी कल्यान करी योजना आती है, वो जन जन तक पहुंचाना ही, इनका मुख्योजे से रहेगा, यह थी हमारी खास मुलागात फारुक जी से, तो जो परतिनीदी है, तो आरपीडी न्यूज के अंदर जो इन्होंने हमें समय दिया, उसके लिए बह